दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केज रिवाल ने अपने पत्से सीफे की घोचना कर दी है उन्होंने कहा कि दो तीन दिनों में आमादमी पार्टी के विदयक से वो मुख्यमंत्री का चुनाफ करेंगे इसके साथ ही केज रिवाल ने दिल्ली में जल्दी चुनाफ की मांग भी कर डाली उन्होंने कहा कि नवंबर में चुनाफ कराया जाए ऐसे में भाशपा और कॉंग्रेस की ओर से सवाल उठाया जा रहा है कि गेजरिवाल जल्दी चुराफ चाते हैं तो उन्हें विधान सभा भंग करने की सिफारिश यूग नहीं की आम आदमी पार्टी के वरिष्ट निता और राजे सभा सांसत संजय सिंग ने इसका जवाब दिया और उन्हें राश्ट पति शासन की आशंका दाहिर करते हुए कहा कि इससे बचने के लिए विधान सभा का भंग नहीं किया जा रहा एक न्यूस चानल्स के बाचीत के दौरान संजय सिंग के सवाल किया कि केजरिवाल ने विधान सभा सदसिता भंग क्यो नहीं की इसके जवाब में राजितवा सांसन ने कहा कि विधान सभा भंग करत के राश्ट पति शासन लगवाना है क्या यहीं पर जाब विधान सभा भंग हुई फिर किताबे सालों तक राश्ट पति शासन लगवा कर रखेंगे आपको क्या बात आएं कि BJP वालों के बारे में इनका काम ही खरीद फरोस्त करना है सरकारों को गिराना है चुनी हुई सरकारों को गिराना है चुनाव कराना है तो चुनाव आयोग तै कर ले हमारे प्रधान मंद्री कहते हैं One Nation, One Election वो तै कर ले दे दरसल आव आज भी पार्टी का मानना है कि यदि एक बार दिल्ली में राश्यपति शासन हो गया तो भाजबा चुनाव में कुछ देरी कर सकती है और केजरिवाल के स्थीफे के बाद जो माहौल तिया कर गया वो ठंडा पड़ गया दूसरी वज़ा से ये भी है कि मंच वे भले के जरिवाल ने जल्दी चुनाव की वांगड़ा ली लेकिन वो जानते हैं कि ऐसा होना मुम्किन नहीं ऐसा वो भी चाते हैं कि सरकार ने मुख्यमंदरी के नेतरत में बचा हुआ कारेकाल पूरा करे चुनाव में उतरने से पहले वो महिलाओं को अधरिक्त सहायता देने की युजना समेथ कुछ ऐसे काम कराना चाहेंगे जिनने चुनाव में लाब दिया जा सके दिल्ली में विदानसवा का चुनाव फरवरी में प्रस्तावित है केजरीवाल ने महराश्र और जारकन विदानसवा के साथ दिल्ली में भी नवंबर में चुनाव कराने की मांग की बाज़पा की ये रही कि जल्दी चुनाफ के लिए तयार है हाला कि जानकारों की माने तो यदि केजरीवाल अभी विदासभ भंग कर देते हैं तो चुनाव निर्धार इस समय से ही होंगे इसी के बाद कतिच शराब घोटाले में गिरफतारी के बाद महीनों तक जेल में रहकर जमानत पर निकले केजरीवाल ने कहा कि विदायकों के साथ वो बैठक करेंगे उन्होंने कहा कि दो-तीन दिन में विदायक दल से बैठक होगी और आम आदनी पार्टी से नए सीएम का चुनाफ किया जाएगा केजरीवाल की गोशना के बाद इस बात की चर्चा छिड़ गई है कि दिल्ली का मुख्यवंतरी कौन होगा आई आपको सुनाते हैं क्या बोला अरविंद केजरीवाल ने दो दिन के बाद आज से दो दिन के बाद मैं सीएम की कुर्सी से स्तीफा देने जा रहा हूँ और मैं तब तक सीएम की कुर्सी पे नहीं बैठूंगा जब तक जनता अपना फैसला ना सुना दे मैं जनता के बीच में जाऊंगा गली-गली में जाऊंगा, घर-घर में जाऊंगा और जब तक जनता अपना फैसला ना सुना दे कि केजरी वाल इमानदार है तब तक मैं सीएम की कुर्सी के उपर नहीं बैठूंगा दिल्ली में अभी मद्दान सूची को अपडेट करने का काम होना बाकी है ये जनवरी तक पूरा हुस्वाएगा ऐसे में चुनाव आयों के लिए नवंबर में चुनाव कराना मुम्किन नहीं ऐसे ये ब्डेट्स के लिए देखते रहिए निउस वर इंडिया